तो बच्चों आप देखते हैं question no.4 द्रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पूर्ति यानि की आपको पूरा करना है यह incomplete है पहला बाग एक डैश है क्योंकि यह केवल मास खाता है बाग किस तरह का जानवर है? मासा हारी तो हम यहां रिखेंगे मासा हारी दूसरा हिरन केवल पादर उत्पात खाता है इसलिए इसे डैश कहते हैं और हिरन क्या खाता है विज़ा? पौर्दों से बनी हुई चीज़े हैं तो इसलिए से क्या बोलते हैं? शाका हारी यहां हम लिखेंगे शाका हारी तीसरा, तोता केवल डैश उतपाद खाता है तोता किस तरह की चीज़े खाता है? पौदों से बरी हुई चीज़े हैं? जन्तों से बरी हुई चीज़े? पौदों से बरी हुई चीज़े हैं इसके यहां हम लिखेंगे तोता केवल पादब उतपाद खाता है अग्या मैं हमेची ली डैस से मिलती है हमेची ली करना से मिलती है तो बीटा आज मैंने आपको lesson number बाती question answers complete करा दिये है आपने यी सारा काम अपनी notebook में बिल्कुल neatly करना है colorful pencils का इस्तमाल करके आपने इस chapter को बहुत presentable बनाना है और करने की बार मुझे whatsapp पे अपना notebook का काम चेक करने के रिफिशना है थैंक यू बच्चों